मित्रों, कुछ दिनों से हम लाइव क्लास में कारक प्रकरण का अध्ययन कर रहे हैं। उस क्रम में आज एक छोटा सा पाठ लेकर आया हूं आप सबके लिए, क्योंकि ज्यादा ज्यादा सूत्र न पढ़े नहीं दिमाग से ऊपर चला जाएगा और आप सबकी परीक्षा में भी बहुत समय बचा है, तो फिर सिलेबस में भी बहुत ज्यादा सूत्र है नहीं। यदि NET, J R F, P G T, U P, assistant professor, G D C इत्यादि के परीक्षाओं की तैयारी करते हैं तो आपको पूरा कारक अध्ययन करना है। परंतु तो इसलिए एक छोटा सा पाठ होने वाला है, केवल एक सूत्र देखेंगे पर इस एक सूत्र को विधिवत समझ लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सूत्र है क्रुध द्रुहेर्ष्यासूयार्थानाम यम प्रतिकोपः। इससे पहले चतुर्थी विभक्ति से संबद्ध कुछ सूत्रों का हमने अध्ययन किया था, संप्रदान कारक से संबद्ध कुछ सूत्रों का हमने अध्ययन किया था। कर्मणा यमभिप्रीति स संप्रदानम अध्ययन कर लिया, संप्रदाने चतुर्थी चतुर्थी संप्रदाने देखा, ऋचर्थानाम प्रियमाणः देखा, श्लाघुं स्थासपाम युष्यमानः धारेरुत्तमर्णः इत्यादि कुछ नियमों को हमने देखा है। तो उन्हीं के क्रम में क्रुध द्रुहेर्ष्यासूयार्थानाम यम प्रतिकोपः, यह क्या कहता है? देखिए, क्रुध, क्रुध मतलब होता है क्रोध, दिख रहा होगा। द्रोह मतलब द्रोह करना, विद्रोह होता है ना, विरोध एक प्रकार का। ईर्ष्या जलन, असूया, असूया मतलब होता है एक प्रकार की, ये भी द्वेष ही है और एक प्रकार का क्या कहते हैं, यहां भी आगे देखिएगा, असूया गुणेशु दोषाविष्करणम।
हाँ गुणों में दोष निकालते
असूया मतलब कोई व्यक्ति खूब अच्छा है, है? कोई व्यक्ति अच्छा गुणवान है लेकिन फिर भी उसमें दोष निकालना है ना।
वो
अरे देखिए, गुरुजी खूब अच्छा पढ़ाते हैं, गुरुजी की खूब अच्छी विशेषता है, गुरुजी मजाक करते रहते हैं, है ना। दोषाविष्करण, गुणेशु दोषाविष्करण, गुण नहीं दिखाई पड़ेगा, गुण में कुछ दोष खाली दिखाई पड़ेगा ना। कहा जाता है भ्रमरा मधुमिच्छन्ति, है ना, व्रणमिच्छन्ति मक्षिका, <laughs> है ना। तो ये चीज है जिसकी जहां पर ध्यान होती है उसका वहीं जाता है। भाई भंवरे मधु चाहते हैं, मधु इच्छन्ति, मधु इच्छन्ति, मधु इच्छन्ति नहीं होगा। और मक्खियां, मक्खियां क्या चाहती हैं? व्रण चाहती हैं, घाव मिल जाए। <laughs> तो उस तरह दोष, दोष दृष्टि जिसकी होती है, गुणों में भी, गुणों में भी जो दोष की दृष्टि से देखता है वह है असूया। ठीक है, ऐसी अर्थ वाली, क्रोध अर्थ वाली, द्रोह अर्थ वाली, ईर्ष्या अर्थ वाली और असूया अर्थ वाली धातुओं के प्रयोग होने पर यम प्रतिकोपः, जिसके प्रति कोप है, जिसके प्रति क्रोध है, वह व्यक्ति संप्रदान होगा।
अब आप प्रश्न करेंगे पहली बात कि यहां तो सूत्र में कह रहे हैं क्रोध, द्रोह, ईर्ष्या, असूया, ये चार अर्थ कह रहे हैं, है ना। क्रोध अर्थ वाली धातु हो, द्रोह अर्थ वाली धातु हो, ईर्ष्या अर्थ वाली धातु हो, असूया अर्थ वाली धातु हो। क्रोध मतलब होता है, यहां लिखे अमर्ष, अमर्ष मतलब होता है न सह पाना, कोई व्यक्ति कुछ ऐसा कर दिया कि सह नहीं पा रहे, लाल हो गए, आग बबूले हो रहे ना, वो है क्रोध। और वह द्रोह क्या होता है? अपकार, किसी का अपकार करना, किसी का, है ना, ये द्रोह हुआ। ईर्ष्या मतलब होता है उसको सह ना पाना, क्षमा ना करना, न क्षमा करना, है ना, ईर्ष्या जलन एक प्रकार की। और असूया कहते हैं गुणेशु दोषाविष्करणम, गुण में भी दोष का आविष्कार करना, ये असूया। इन चार प्रकार के अर्थों का प्रयोग होने पर, इन चार प्रकार के अर्थ वाले धातुओं का प्रयोग होने पर यम प्रतिकोपः, जिसके प्रतिकोप है वह संप्रदान होता है। ससंप्रदानम कर्मणा यम अभिप्रेत ससंप्रदानम सूत्र से ससंप्रदानम की अनुवृत्ति ले आएंगे, है ना। तो क्रोध द्रोहे ईर्ष्यासूयार्थानाम यम प्रतिकोपः ससंप्रदानम, वह संप्रदान होता है। कौन संप्रदान होता है? यम प्रतिकोपः, जिसके प्रति गुस्सा किया जा रहा है वह संप्रदान।
जिसके प्रति गुस्सा
अब कहेंगे भाई यम प्रति कोपः क्यों कह रहे हैं, यम प्रति द्रोहा भी क्यों नहीं कहा, यम प्रति ईर्ष्या क्यों नहीं कहा, यम प्रति असूया क्यों नहीं कहा? तो भाई आप समझ लीजिए, चाहे क्रोध होगा, चाहे आप क्रोध करेंगे, चाहे किसी से द्रोह करेंगे, द्रोह करेंगे तब वो उसके ऊपर गुस्सा रहेगा तभी आप द्रोह करेंगे, है ना।
एक ही में आ जाएगा, मतलब वही पड़ेगा, बात नहीं पड़ेगा।
उसके ऊपर कोप रहेगा तभी आप उससे दोष करें, द्रोह करेंगे, उसके प्रति गुस्सा रहेगा तभी आप उससे ईर्ष्या रखेंगे, और उसके प्रति आपका कोप रहेगा तभी आप उससे गुणे उसके गुणों में दोष देखेंगे।
ईर्ष्या करें तभी असूया करेंगे, नहीं मतलब तभी
अगर ऐसा ऐसा तो होगा नहीं कि किसी के प्रति आपका बहुत प्रेम है लेकिन उसमें गुण में दोष देखे, ऐसा तो होगा नहीं, है ना।
नहीं, कभी नहीं होगा। विरोधाभास। नहीं होता।
तो यम प्रति कोपा वो चारों जगह सामान्य रहेगा। हाँ, चाहे क्रोधार्थक धातु का प्रयोग होगा तो भी कोई ना कोई ऐसा रहेगा जिसके प्रति कोप रहेगा, द्रोहार्थक रहेगा तो भी कोप रहेगा, ईर्ष्यार्थक रहेगा तो भी कोप रहेगा, और असूयार्थक रहेगा तो भी कोप रहेगा।
ये सब प्यार रहेगा
इन चारों अर्थों के प्रयोग होने पर जिसके प्रति कोप है वह संप्रदान कहलाता है। ठीक, तो जिसके प्रति कोप है वह संप्रदान, ससंप्रदानम। ठीक है, अब देखिए, मान लीजिए हरये क्रुध्यति, कोई भक्त है, है ना, भक्तः हरये क्रुध्यति।
भक्त हरे
अब क्रोधार्थक धातु का प्रयोग है, है ना, कौन गुस्सा कर रहा है? इस क्रोधार्थक धातु का क्रिया को कर्ता कौन है? भक्त।
अब भक्त क्रोध करता है, इस दृष्टि से देखा जाए तो भक्त किसके ऊपर क्रोध कर रहा है, किसके प्रति क्रोध है?
हरि के प्रति
क्रोधार्थक धातु का प्रयोग है कि नहीं?
है।
क्रोधार्थक धातु का प्रयोग हो और जिसके प्रति कोप हो वह संप्रदान हो जाता है। तो उसका कोप हरि के प्रति है, है ना, तो विष्णु भगवान के प्रति है, तो फिर विष्णु भगवान के प्रति उसका क्रोप है, कोप है, तो यम प्रति कोपावस्था संप्रदान संप्रदान हो गया, है ना।
सुन नहीं रहे थे।
उसकी समस्या नहीं सुन रहे होंगे। या ऐसा भी हो सकता भाई, हरि शब्द के कई अर्थ है ना, हरि शब्द के अठारह बीस अर्थ हैं।
हाँ, बंदर भी।
यमा नीलेंद्र चंद्रार्क विष्णु सिंहांसु वाजिषु अहिना कपि भेकेशु हरिणा कपिले त्रिषु, इतने सारे अर्थ हैं, है?
हाँ,
यम, अनिल, इंद्र, चंद्र, अर्क, विष्णु, सिंह, अंशु, घोड़ा, फिर उसके बाद अहि सर्प, नर, नर भी हरि है, है ना, कपि, बंदर, भेक, मेढक, है ना, और वन, आ, क्या कहते हैं कपिल, उसको भी हरि।
घोड़ा। ओहो,
बहुत होता है।
तो ऐसे इतने सारे अर्थ हैं हरि के। तो हो सकता है हरे क्रुध्यति मेढक के ऊपर गुस्सा कर रहा हो, घोड़े के ऊपर गुस्सा कर रहा हो, बंदर के ऊपर गुस्सा कर रहा है, शेर के ऊपर गुस्सा कर रहा हो, हो सकता कोई भी हरि को, हरि हरि तो कोई है ना, अनेक अर्थ है शब्द, और अनेकार्थक शब्द होता है जहां पर वहां संयोगाद्यैर नियंत्रित ही है।
वही हो ही सकता है। हाँ,
अनेकार्थक शब्दों का संयोग विप्रयोगस्य साहचर्यम विरोधित है, उन, उन सब के द्वारा नियंत्रण होता है। भाई हरि शब्द है, अगर कह दिया गया सशंख चक्र हरि,
तो वहां
हाँ
ऐसा कह दिया तो हरि शब्द का अर्थ विष्णु ही होगा, तब फिर गदा इत्यादि नहीं होगा, है, तब इंद्र इत्यादि नहीं होगा, है ना।
नहीं हुआ
कट गया।
ऐसे ही मधुना मत्तः,
हाँ
मधु
मधुना मत्तः पिकः,
हाँ, तो यहाँ पे भ्रमरा
अब मधु के द्वारा मत्त हो गया पिक, तब आप सामर्थ्य देखेंगे, सामर्थ्य देखेंगे क्या कोयल शराब पी के मत्त होगा? मधु शब्द का अर्थ शराब भी होता है, मधु शब्द का अर्थ शहद भी होता है, मधु शब्द का अर्थ मधु नामक राक्षस भी होता है, है ना।
हाँ
यहाँ पे सब
और आ, मधु शब्द का अर्थ होता है चैत्र महीना भी, मधु शब्द का अर्थ होता है वसंत ऋतु भी। अब मधुना मत्तः पिका, कोयल मधु से मत्त हो गए तो मधु का तात्पर्य वो शराब पी के मत्त नहीं हुआ, मधु का अर्थ वो शहद पी के मत्त नहीं हुआ, मधु का अर्थ वसंत को ऋतु से मत्त हो गया, वसंत ऋतु है।
वसंत आ जाएगा यहाँ।
तो मधु शब्द का आसपास कौन सा शब्द है उसके आधार पर हम अर्थ लेते हैं, पर यहां आसपास कोनो ऐसा शब्द नहीं है जिससे हम हरि का अर्थ निश्चित कर लें कि हरि का अर्थ विष्णु है।
नहीं, प्रसंग ही नहीं कोई।
कोई प्रसंग नहीं है तो हरि का कोई भी अर्थ ले लीजिए, है ना। ये तो थोड़ा सा प्रसंग बस और कुछ दूसरी भी बातें आ गई इसी में, है ना। तो हरये क्रुध्यति, हरये क्रुध्यति, हरि के प्रति क्रोध करता। हरि कौन है वो आप चाहे जो अर्थ ले ले, यम, यम के प्रति गुस्सा करता है, चाहे विष्णु भगवान के प्रति गुस्सा कर रहा है, चाहे अनिल के ऊपर यानी वायु के ऊपर, चाहे इंद्र के ऊपर, चाहे अग्नि के ऊपर, चाहे विष्णु, चाहे सिंह के ऊपर, चाहे जिसके ऊपर हरि के प्रति कोप कर रहा है। अब भाई जिसके प्रति कोप है वह कौन है? हरि है। वह संप्रदान हो गए। चतुर्थी संप्रदाने सूत्र ने क्या कहा? चतुर्थी विभक्ति लगा दो। तो हरि शब्द के बाद चतुर्थी विभक्ति लगाया, कौन सा हरि शब्द है? चतुर्थी विभक्ति एक वचन का ज्ञेय प्रत्यय लगाएंगे, ज्ञेय या भ्याम या भीस भ्यस, है ना, ज्ञेय भ्याम भ्यस, ये प्रत्यय लगाएंगे। ज्ञेय में से चतुर्थी एक वचन का ए बचेगा, ए हरि ए हरि ए। ज्ञेय प्रत्यय गीत प्रत्यय है, ज्ञेय प्रत्यय कैसा है? गीत प्रत्यय है।
एरिया है,
और हरि शब्द है घी संज्ञक है, ज्ञेय रिया नहीं आएगा, अकारांत शब्दों के बाद ज्ञेय रिया आता है, ठीक।
एरिया। अच्छा दूसरी
ह्रस्व अकारांत शब्द के बाद ज्ञेय रिया आता है, यहां नहीं आएगा। यहां कैसे होगा, मैं यहां लिख देता हूं। हरि शब्द है, हरि शब्द के बाद ज्ञेय में से बचा है ए, ज्ञेय में ङ की इत संज्ञा होती है, ङ की इत संज्ञा होती है। तो एक नियम है घेर नीति,
नीचे भूल गए थे,
ठीक, भूल गए थे ना, इसीलिए हम आपको याद दिलाने के लिए बोले, हम जानते नहीं थे, हम जानते थे इसीलिए बोले हैं। घेर नीति कहता घी संज्ञक शब्द के बाद गीत प्रत्यय यानी गे, गसी, गस, गी, ये चार प्रत्यय हैं, गे, गस, गसी, गे, ये चार है।
नीच
चतुर्थी पंचमी षष्ठी एक वचन, सब चतुर्थी है ना, गे चतुर्थी एक वचन, घी संज्ञक शब्द हो उसके बाद गीत यानी गे गसी गस गी, चतुर्थी पंचमी षष्ठी सप्तमी एक वचन हो प्रत्यय, है ना। चतुर्थी एक वचन में गे होता है, पंचमी एक वचन में गसी होता है, षष्ठी एक वचन में गस होता है, सप्तमी एक वचन में घी होता है। ये चारों प्रत्यय गीत है। घी संज्ञक शब्द के बाद गीत प्रत्यय हो तो घी संज्ञक शब्द को गुण कर दो, ठीक।
ई को एक
तो घी शब्द को हमने गुण कर दिया तो क्या हो गया? हरे, हरे ए।
अरे ये जो आया लगा दे।
पंचमी षष्ठी एक वचन में भी हरे बनता है ए। सप्तमी एक वचन में थोड़ा विशेष नियम लग जाता अच्छ घे, सप्तमी एक वचन में विशेष नियम लग जाता है, ठीक है, तो वो हर बन जाता है।
अच्छा खेल लगता है।
तो हरे ए, ए बचवा यहाँ आवा, ए चो यवा यवा, तो ऐसे ऐसा वाला सूत्र लगा दिया।
आबो बचवा आबो।
तो अब ये हो गया सूत्र हरे ए, यहां पर आय ए के स्थान पे क्या हो गया?
आया आदेश।
आय आदेश हुआ ना, तो हर आय ए, हर ए बन गया।
हाँ
ऐसे कोई नहीं कह दे कि चतुर्थी विभक्ति लग गई मतलब चतुर्थी में हरे बन जाता, ऐसा नहीं। सूत्र ने क्या कहा? क्रोध ईर्ष्या असूयार्थानाम यम प्रतिकोपाने का क्रोधार्थक धातु, द्रोहार्थक धातु, ईर्ष्यार्थक धातु, असूयार्थक धातु, या फिर इन सभी प्रकार के अर्थ वाली धातुओं का प्रयोग होने पर जिसके प्रति कोप है वह संप्रदान है, और जो संप्रदान है उसके बाद उस शब्द के बाद चतुर्थी विभक्ति लगती है। तो चतुर्थी विभक्ति लगती मतलब चतुर्थी विभक्ति है क्या भाई? गे भ्याम भ्यस, यही है चतुर्थी। तो हरि के बाद हमने गे लगा के दिखा दिया, हरे ये बन जाता है, ठीक, हरे ये क्रुध्यति, ठीक है।
इतना द्रुह्यति
केवल क्रिया बदल
ठीक है। अब बाकी के क्रियाओं बोल दीजिए भाई, बदल दीजिए।
अरे
हरे द्रुह्यति द्रोहार्थक हो गया, हरे ईर्ष्यति ईर्ष्या करता ईर्ष्यार्थक हो गया, हरे असूयति असूयार्थक हो गया। क्रुध, द्रोह, ईर्ष्या, असूया, चारों का उदाहरण हो गया।
चारों का उदाहरण
एक का एक के आदमी से द्रोह करो, सबसे द्रोह मत करो भाई, करो तो एक कैसे। वो वो इस, वो ऐसे हैं हरि ना, उनसे आप गुस्सा द्रोह भी करेंगे तो भी अच्छा है, उनसे आप प्रेम भी करेंगे तो भी अच्छा है, जो करना है वो कर ले, हैं।
विरोधों के महान
वरम विरोधो भी समम महादेव, क्या बात है, है ना। अच्छे व्यक्तियों के साथ द्रोह भी कर ले तो भी ठीक है, है ना।
श्रेष्ठ है। देखिए सेट हुआ है
तो अब देखिए यहां पर क्या है, प्रश्न पूछ रहे हैं, यहां तक हो गया उदाहरण। प्रश्न पूछ रहे हैं यम प्रतिकोपः किम, सूत्र में यम प्रतिकोपः क्यों कह रहे हो भाई?
अब आगे बाहर यार
यम प्रतिकोपा, जिसके प्रतिकोप है ऐसा न कहें तो, तो यम प्रतिकोपः को नहीं रखते हैं मान लीजिए सूत्र में क्या होता, क्रुध द्रुहेर्स्यासूयार्थानाम संप्रदानम।
प्रधान होने लगता है
ठीक, तो क्रोधार्थक, द्रोहार्थक, ईर्ष्यार्थक धातु के प्रयोग में जिसके प्रतिकोप है या नहीं है सब संप्रदान होने लग जाता है,
सब में
इसी
है ना, होने लगता है। तो इसलिए कह रहे जिसके प्रतिकोप है उसी की संप्रदान संज्ञा होगी। जैसे अब देख लीजिए, भार्याम ईर्ष्यति मैनाम अन्यो द्राक्षीदिति, यहाँ तोता मैना किसी को दिख रहा होगा ना, यहाँ मैना है ना, तोता की पत्नी मैना नहीं है ये, यहाँ माँ एनाम अन्य अद्राक्षीत है ना।
मैं ना नहीं आए ना
इसका मैं संधि को तोड़ के लिखूंगा, नहीं तो कुछ लोग सोचेंगे यहाँ कहां से मैना ले आए गुरुजी, है ना। तो अब आप देख लीजिए कोई क्या है, कोई
मैंने
अच्छा पानी
कोई क्या है, कभी कभी लोग बाजार में घूमने निकलते हैं, बाजार में घूमने निकले, अब किसी की भार्या बहुत ज्यादा सुंदर है, है ना, किसी की भार्या बहुत सुंदर है, अच्छा सज धज के कपड़े पहन के चल रही है,
अच्छा
और लोग देख
तब लोग उसको देख रहे हैं, लोग देख रहे हैं तो वो ईर्ष्या करेंगे।
स्वाभाविक ही है,
अरे ईर्ष्या करेगा ना उसका पति, ईर्ष्या करेगा उसका पति कि उसको कोई और ना देखे,
हाँ
क्यों देख रहा है
ईर्ष्या करेगा ना।
हाँ
मां एनाम, मां मतलब मत, एनाम मतलब इसे, अन्य मतलब कोई दूसरा, अद्राक्षित देखे, इसे कोई दूसरा न देखे। यहां अद्राक्षित मतलब देख, लुंग लकार वो भूतकाल वाला नहीं है, भूतकाल अर्थ वाला लुंग नहीं, निषेधार्थक लुंग है।
अरे वही
मांगी लुंग सूत्र से मां के प्रयोग में लुंग लगा है,
ओ
मांगी लूम से
मांगी लुंग, ठीक, मांगी, ठीक, मां अभूत है ना, मां अभूत, तो मां एनाम अन्य अद्राक्षित, इसको कोई दूसरा न देखे।
सिद्धांत वाला
देखे अर्थ है, देख लिया ऐसा नहीं, भूतकाल वाला अर्थ नहीं आएगा। भूतकाल लुंग लकार भूतकाल अर्थ में भी होता है, पर हम आपको बता दें भूतकाल अर्थ में लृट लकार भी हो जाता है, ठीक, लृट लकार भी हो जाता है भूतकाल में।
अश्रौषी अश्रौषी का जैसे क्या
आपने कभी सुना है क्या?
से।
हमसे सुनेंगे ना, हम बहुत बहुत आपको ऐसा बताते रहेंगे, लृट लक, लृट लकार आप जानते सामान्यतः भविष्य काल में प्रयोग होता है ना।
हाँ हाँ सुना एक
गमिष्यति, पठिष्यति, खादिष्यति, मतलब खाएगा, पढ़ेगा, जाएगा, ऐसा होता है। लुट लुंग लकार मतलब अद्राक्षित मतलब देखा, देखा, भूतकाल।
अब
पर ऐसा नहीं, एक सामान्यता वो सारे नियम है, सामान्यता हुआ सारे नियम। इसका तो उदाहरण मिल गया ना कि भार्या से ईर्ष्या कर रहा है कि कोई उसको दूसरा ना देखे, ये अर्थ है, देखे, भूतकाल अर्थ नहीं है, है ना।
हाँ
तो मांग अर्थ वाला निषेधार्थक है। अब ऐसे ही भूतकाल का क्या है, अभिज्ञा वचने लृट, एक सूत्र देख लीजिएगा, अभिज्ञा वचने लृट।
अभिज्ञा वचन
भूतकाल अर्थ में भी यदि आप किसी को कुछ याद दिला रहे हैं तो लृट का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए ब्रह्मा जी, आपसे आज से दो साल पहले मैं आपसे काशी में मिला था, मान लीजिए, वैसे मिला नहीं था पर मान लीजिए, मान लीजिए मैं आपसे दो साल पहले काशी में मिला था और वहां पर बी एच यू में बैठकर हम समोसा खाए थे, मान लीजिए, ठीक है।
दिला रहे।
अब आप यहां पर संस्कृत गंगा में आपसे आके हमसे मिले हैं, आपको मेरी याद नहीं आ रही, मुझे नहीं पहचान पा रहे क्योंकि मैं पहले दो साल पहले बहुत पतला था, अब मोटा हो गया। तो हम क्या कहेंगे आपसे, स्मरसी ब्रह्मा, ब्रह्मा जी याद है आपको, स्मरसी ब्रह्मन याद है क्या?
हाँ
अभिज्ञा वचन, अभिज्ञा वचन कह रहे हैं, यानी पुनः स्मरण कराने वाले वचन करेंगे तो भूतकाल अर्थ में भी हम लृट लकार का प्रयोग कर सकते हैं।
आप
काशीम वत्स्यावह, हम काशी में रहते थे, स्मरसि ब्रह्मन काशीम वत्स्यावह तत् तत्र त्रिकोणम समोसम खादिष्यावह,
धातु
हाँ।
खाते थे वहां पर समोसा खाते थे भाई, खादिष्यावह काशीम वत्स्यावह, है ना, ये होता है।
ये वहां
परंतु यत शब्द का प्रयोग होने पर यह नहीं होता ना, यदि इसका निषेध है, यत अगर प्रयोग कर दिए यत तो वत्स्यावा नहीं होगा, यत शब्द का प्रयोग नहीं होना चाहिए, ठीक है।
यत नहीं आना चाहिए।
स्मरसि ब्रह्मन काशीम वत्स्यावह, वहां उदाहरण क्या दिया है, स्मरसि कृष्ण गोकुले वत्स्यामः तत्स तत्र गार गाश्चारयिष्यामः, ऐसा, ठीक है। तो अभिज्ञा वचन लिट है, वो तो लकारार्थ प्रकरण में विषयांतर हो जाएगा, पर फिर भी यहां भूतकाल अर्थ नहीं है, ये मैं बता रहा था, ठीक, भूतकाल अर्थ नहीं है, ठीक है। तो अब यहां पर इसी प्रसंग बस आ गया वो भी, तो ये क्या कह रहे हैं, भार्या से ईर्ष्या कर रहा है, काम भार्याम ईर्ष्यति, भार्याम ईर्ष्यति, भार्या से ईर्ष्या करता है, मां एनाम अन्यः अद्राक्षीत, अद्राक्षीत, इसको कोई दूसरा ना देखे इति, ऐसा भार्या से ईर्ष्या करता है। अब आप बताइए, यह भार्या के प्रति गुस्सा होगा क्या?
गुस्सा करेगा, और गुस्सा करेगा तो घर पे भी जाएगा ना, तब कहां जाएगा, है ना।
रहेगा
तो इसलिए भार्या से यहां यम प्रति कोपः में भार्या नहीं है ना। अगर सूत्र में यम प्रति कोपः न होता, जिसके प्रति कोप नहीं होता है उसकी भी संप्रदान संज्ञा हो जाती, तो भार्या की भी संप्रदान संज्ञा हो जाती, तो क्या हो जाता, भार्या यही ईर्ष्यति बनने लगता है ना।
बनने लगता।
इसलिए यम प्रति कोपः कह देने के कारण क्या पता चला, जिसके प्रति कोप है वही संप्रदान होगा, भार्या के प्रति कोप नहीं है इसलिए भार्या संप्रदान नहीं होगी।
एकदम
ठीक है, क्लियर है। तो भार्या के प्रति कोप नहीं है, भले ही क्रोधार्थक धातु का प्रयोग हो, भले ही ईर्ष्यार्थक धातु हो, पर जिसके प्रति कोप नहीं है उसको संप्रदान का है, जिसके प्रति कोप है वही संप्रदान होगा।
सही बोल।
तो भार्या के प्रति कोप नहीं, इसलिए भार्या संप्रदान नहीं होगी, भार्याम ईर्ष्यति।
वहां तो
ठीक है, इसके बाद अब क्या हो गया, सभी का अर्थ बता दे रहे हैं। क्रोध मतलब क्या है, अमर्ष, न सह पाना किसी की बात को, कोई कुछ बोल दिया सह नहीं पाए, गुस्से में आ जाना, वो क्रोध मतलब गुस्सा सीधी तरह। द्रोह अपकार, अपकार कर देना, उसको उसको नीचे गिरा देना, नीचे से अपने से नीचे दिखा देना, ऐसा होता है द्रोह। ईर्ष्या, उसकी बात को सहना ना, क्षमा न करना, उसको जलन रखना उससे, यह ईर्ष्या है। असूया गुणेशु दोषाविष्करणम, गुणों में दोष को आविष्कार करना असूया है। अब देख लीजिए यहां पर ये जो बात आपने शुरुआत में पूछी थी, द्रुहादयोपि कोप प्रभवा इव, द्रोह इत्यादि जो है ना, द्रोह, ईर्ष्या, असूया, ये तीन है, वो कोप से ही आते हैं।
कोप से
अगर गुस्सा है तभी द्रोह होगा, अगर गुस्सा है तभी ईर्ष्या होगी, अभी गुस्सा है तो ही असूया होगी, इसलिए सारे भी कोप प्रभवा है, कोप से ही उत्पन्न होते हैं, है ना। अतो विशेषेण सामान्य नहीं, इसीलिए इसलिए विशेषणम देख लिए, इसलिए विशेषणम सामान्येन यम प्रतिकोपः इति, इसलिए विशेषण सामान्यतः बता दिया गया यम प्रतिकोपः। यम प्रतिकोपः सामान्य क्यों कहा गया? क्योंकि सारे क्रोध, द्रोह इत्यादि भी जितने हैं वो सभी कोप प्रभव ही हैं। कोपात प्रभवती इति कोप प्रभवः, कोप से उत्पन्न होते हैं सारे। द्रोह भी कोप से ही उत्पन्न होता है। कोप है, है ना, कोप है, कोप है, इसलिए कोप से ही उत्पन्न होता है द्रोह भी, कोप से ही उत्पन्न होता है ईर्ष्या भी, कोप से ही उत्पन्न होता है असूया भी। तो ये द्रोह इत्यादि भी कोप प्रभव ही हैं, इसलिए विशेषण सामान्यतः हम यम प्रति कोपः कहा है। यम प्रति द्रोह, यम प्रति यम प्रति असूया, यम प्रति ये सब नहीं कहा ईर्ष्या, केवल यम प्रति कोपः कह दिया, क्योंकि बाकी ये ये चारों कोप प्रभव हैं, चारों कोप से ही क्रोध होता है।
नहीं कहा, केवल कह दिया कि
विशेष है वो विशेषण
ठीक है, तो इसे समझ गए। तो इस तरह से हमने इस सूत्र में जाना कि क्रोधार्थक धातु, द्रोहार्थक धातु,
कोप
क्रोधार्थक धातु, द्रोहार्थक धातु, ईर्ष्यार्थक धातु और फिर असूयार्थक धातुओं के प्रयोग होने पर जिसके प्रति कोप है वह संप्रदान होता है। इसी का एक बाधक सूत्र भी आएगा, क्रोध द्रोह रूप सृष्टयो कर्म आगे आएगा, उसको अग्रिम पाठ में देखेंगे। इस पाठ में हम इसी पर रुकेंगे। हाँ, ये ध्यान रखिएगा, यहां पर यह सूत्र चतुर्थी विभक्ति नहीं करता। यह सूत्र जिसके प्रति कोप है ससंप्रदानम, वो संप्रदान है, वो संप्रदान संज्ञक है। यह सूत्र संप्रदान संज्ञा करता है। चतुर्थी विभक्ति यदि आपको लगानी है तो आप उसी सूत्र को ध्यान रखिएगा जो हमेशा याद रखते हैं, चतुर्थी संप्रदान। ठीक है, चतुर्थी विभक्ति करने के लिए चतुर्थी संप्रदान, चतुर्थी विभक्ति लगेगा ञ इत्यादि प्रत्यय, बाकी सारी प्रक्रिया आप जानते हैं। चतुर्थी विभक्ति का सीधे रूप आप लिख देंगे। तो आज के इस पाठ में इतना ही रखते हैं, छोटा सा पाठ रहेगा, पर आप ध्यान रखिएगा, आप पूरा हमारे ऊपर छोड़ दीजिए। आपको आर पी एस सी की तैयारी कर रहे हैं या नेट जे आर एफ की या यू पी पी जी टी या किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, पूरा कारक प्रकरण आपको इसी तरह सरलता से हम पढ़ाएंगे। आज के इस पाठ में इतना ही। सभी लोग जुड़े रहे उसके लिए धन्यवाद। नमः संस्कृताय।